नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे ओ तथा बड़े ओ की मात्रा। ठीक है, ये है छोटे ओ की मात्रा और ये होती है बड़े ओ की मात्रा। तो सबसे पहले इस मात्राओं को समझने के लिए हमारे लिए दो चीज़ें समझना बहुत ज़रूरी है। पहली है बनावट और दूसरी है उच्चारण। तो सबसे पहले बात आती है बनावट की। तो देखिए, यह जो मात्रा होती है, ये जो दोनों मात्राएँ होती हैं, छोटे ओ और बड़े ओ की, छोटे ओ की मात्रा कुछ इस प्रकार की होती है और बड़े ओ की मात्रा कुछ इस ढंग की होती है। दोनों में अंतर यह है कि यह देखो, एक सिंगल यानी कि एकल रूप में एकहरी आती है, जबकि यह दोहरी मात्रा के रूप में हमारे सामने आती है। आप लोगों के लिए ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, ये मात्रा वर्णों के हमेशा राइट साइड पे आती है। जैसे देखिएगा, क को ओ की मात्रा को, ये हमेशा क के राइट साइड पे आएगी। यदि हम इसको क के लेफ्ट साइड में लगाते हैं तो ये गलत होता है, ठीक है, और ये सही होता है। उसके बाद आती है उच्चारण। उच्चारण की बात करते समय हमें सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि ये जो मात्राएं होती हैं छोटे ओ और बड़े ओ की, इसका हम बोलते कैसे हैं, यानी कि उच्चारण कैसे करते हैं, आवाज़ कैसी आती है। तो सबसे पहले देखिएगा, यदि हम क को बड़े ओ की मात्रा लगाकर ना लगाते हैं तो बन जाता है कौन, और यदि हम ग को छोटे ओ की मात्रा लगाकर साथ में ल लगाते हैं तो बन जाता है गोल। तो देखिए, जो छोटे ओ की मात्रा होती है इसमें समय लगता है कम, जैसे गोल। और ये देखिए, इसके उच्चारण में समय थोड़ा ज़्यादा लगता है, जैसे कौन, ठीक है। तो आपने ये मात्रा को समझते हुए या पढ़ते हुए दो बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि इस मात्रा की बनावट कैसी है और इसका उच्चारण किस तरह होता है। और आपकी पुस्तक में जो इनकी उदाहरणें दी गई हैं उसका ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास कीजिए, तभी आपको ये मात्रा आसानी से समझ आ जाएगी। धन्यवाद।